लकनों में 79,000 भरती शुक्षक एक अंक के विबाद अभ्यारती जल्दी प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितिनाथ से मुलाकात करने बाले हैं और उनके समक्ष में अपनी कुछ मांगें भी रखेंगे सुप्रिम कोट के अंतिम आदेश के बावजू भी दस माह से बेशिक सिक्षा विभाग में नियुक्ति की प्रिटिक्षा हजारों अभ्यारती कर रहे हैं राजधानी लखनों के आलंबाग इस्तित एको गार्डर में 25 बे दिन भी इन प्रदसन कारियों का धरना लगातार जारी रहा प्रदेश भर के दूर दराज के जलों से आए अभ्यारतियों का कहना है कि दस माह पहले 2022 में सुप्रिम कोट ने सेक्षिक परिभासा प्रिशन पर एक अंक बढ़ाते हुए कोट की शरण में आए अभ्यारतियों को मेरिट कट आफ के अनुसार नियुक्ति के इलाबाद कोट डबल बेंच के 25 अगर्ष्ट 2021 के पारित आदेश को सही करार देते हुए अभ्यारतियों के फैसला सुनाते हुए सरकार की याचिका को खारिज कर दिया था लेकिन बेसिक शिक्षा विभाग ने अभी तक हमें एक अंगिसे नियुक्ति से बंचित रखा है सेक्षिक प कि धरना इस्तल पे मुख्य बात है कि यह सिच्चक भड़ती का मामदा है उन्तर सिच्चक भड़ती जो 2018 में आई थी इसका 19 में एक्जाम हुआ था और दिनांग इसके पेपर में कुछ प्रस्तिनों में कुछ हमको दिक्कत थी इसको लेकर हम हाई-कोड के समझ गए थे और 25 अगर्स 2021 को मानने इलहाबाद हाई-कोड की डबल वेंचने मेरे नाम शैलेश लाता मैं और में बस्ती जिले से हूं मैं यहां पर 25 दिन से लगातार आ रही हूं मेरे घर में मतलब मेरे तीन छोड़े-छोड़े बच्चे हैं जिनको छोड़के मैं यहां पर धरना देती कि अकलर गर्मी है और सोची एक मां अपने एक साल के बच्चे को छोड़के रोज आ रही है उसके लिए कितनी बड़ी पीड़ा है कि मतलब की हमारी क्या मांग Εैं तो उसी को बसे हम साकार रूप सचाते हैं मानियमक मत्री छी हमारी पीड़ा को समझे और हमारे संघस का सु कि हमें जल्दी नियुक्ति पत्र मिल जाए और हमारी बस यही कामना है मुखमंत्री जी से